हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट्स करके एक क्वेश्चन बार बार पूछा है कि सर हमने YouTube पर काफ़ी सारी YouTube videos देखी हैं जिनके अंदर टैग्स नहीं लगे हैं लेकिन उनकी Video Viral हो रखी हैं। तो सर हमें ये समझ नहीं आ रहा है कि क्या हम अपनी वीडियो के अंदर टैग्स लगाएँ या ना लगाएँ जिससे हमारी वीडियो भी जल्दी से जल्दी वायरल हो जाए, या हमारी वीडियो को वायरल करने के लिए टैग्स ज़रूरी हैं या नहीं। सर प्लीज़ इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बता दीजिए। तो फ्रेंड्स, आपको भी अगर इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो आज की इस वीडियो में मैं आपकी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने वाला हूं और आपको बताने वाला हूं कि YouTube इस बारे में क्या सोचता है कि आपको अपनी वीडियो के अंदर टैग्स लगाने चाहिए या ना लगाने चाहिए, या आपकी वीडियो को वायरल करने के लिए टैग्स ज़रूरी हैं या नहीं। सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। छोटी सी वीडियो है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर विजिट किया है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर और मैं डायरेक्ट आपको YouTube के जो YouTube इस बारे में क्या कहता है वो उस पेज पे लेके आ गया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफिशियल पेज है YouTube का ये। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है add tags to your YouTube videos. इसके बारे में क्या ख्याल है YouTube का, तो यहाँ पे बताऊँगा मैं आपको डिटेल में। Tags are descriptive keywords that you can add to your videos to help viewers find your content. मतलब YouTube क्या करता है, अगर आप टैग्स अपनी वीडियो के अंदर लगाएंगे तो YouTube क्या करता है, उन टैग्स को, मतलब उन टैग्स को देख के वो ये डिसाइड करता है कि आपकी वीडियो किस कैटेगरी वाले लोगों को दिखानी चाहिए। मतलब आपकी वीडियो में जो भी है उससे रिलेटेड जो भी टैग्स आपने लगाए हैं, तो ये टैग्स किन लोगों के लिए ज़्यादा यूज़फुल हैं, इससे रिलेटेड कंटेंट, तो उसके सामने वो इन वीडियोज़ को, आपकी जो वीडियो है उसको सजेस्ट में, ब्राउज फीचर में तरह तरह से उनके सामने लेके आता है, उन ऑडियंस तक आपकी वीडियो को पहुँचाता है। तो ये रोल YouTube इसमें करता है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है your video titles, thumbnails और description are more important piece of meta data for your videos discovery. मतलब आपकी जो, जैसा कि आपको पता भी है कि वीडियो का टाइटल, थंबनेल और डिस्क्रिप्शन ही आपका मेन इंपॉर्टेंट होता है आपकी वीडियो के अंदर, उसी से आपकी Video Viral भी होती है। क्योंकि थंबनेल जितना अच्छा बनाएंगे, वीडियो का टाइटल जितना अच्छा लिखेंगे, उससे ही आपकी वीडियो जितना क्लिक बैट होगा, आपका थंबनेल जितना उस पर क्लिक कर पाएंगे लोग, उस तरीके से ही आपको व्यूज़ मिलते हैं, Video Viral होती है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। These main piece of info help viewers decided which videos to watch, क्योंकि यही आपको डिसाइड करते हैं व्यूअर्स के लिए भी कि वो किस चीज़ को देखना पसंद करते हैं। अगर आपके ये तीनों चीज़ें अच्छी होंगी तो वो आपकी वीडियो को देखेंगे, आपकी Video Viral भी होगी। यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है tags can be useful if the content of your video is commonly misspelled. मतलब मान लीजिए आपने अपनी वीडियो में कुछ वर्ड को कुछ गलत बोल दिया है, मतलब कुछ स्पेलिंग मिस्टेक भी हो गई अगर आपसे, अगर आपने टैग्स लगाए होंगे तो उन टैग्स की मदद से व्यूअर्स आसानी से आपकी वीडियो को फाइंड आउट कर सकते हैं, आपके कंटेंट को देख सकते हैं। तो इससे भी otherwise tags play a minimum role in your videos, मतलब इसके अलावा जो टैग्स का रोल है वो बहुत ही कम है आपकी वीडियो के अंदर, ठीक है। इतना ज़्यादा रोल उसका नहीं है। अगर आप नहीं भी लगाएंगे तब भी वायरल हो सकती हैं, लगाएंगे तब भी वायरल हो सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इतना ज़्यादा रोल नहीं है टैग्स का। नोट में लिखा भी हुआ है adding excessive text to your video description is against our policy on spam, deceptive practices and scams। मतलब अगर आप ज़्यादा बहुत ज़्यादा टैग लगाएंगे अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर तो वो इनकी YouTube की जो पॉलिसी है उसको वो वॉयलेट करता है, उसके ख़िलाफ़ होता है, तो इससे आपके चैनल पे दिक्कत आ सकती है। इसलिए आप ज़्यादा टैग अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना लगाएं, ये भी यहाँ पे इन्होंने बताया है। तो ये सब कुछ है जो इस वीडियो में मैंने आपको बताया। तो फ्रेंड्स अब आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे।
तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी आपको वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.